rasayan की औषधों बनाने में पुस्तकों में अग्नियों के लिए बहुत महत्व का स्थान दिया गया है। कोई भी rasayan की क्रिया में agni का बहुत महत्व है, लेकिन पुस्तकों में agni के देने की क्रियाओं में थोड़ी sanketik bhasha में पुस्तकों में लिखा गया है। इसमें देखो, मंद मंद agni भी लिखा होता है, सिर्फ मंद agni भी लिखा होता है, मध्यम agni भी लिखा होता है, तेज agni भी लिखा होता है, तीव्र agni भी लिखा होता है और तीव्र से भी तीव्र agni भी लिखा होता है। और कहीं-कहीं कोई क्रिया में ऐसा भी लिखा होता है कि तीन घंटे agni देनी है, लेकिन मंद, मध्यम और तेज agni ऐसे सिर्फ sanketik bhasha में लिखता लिखा हुआ है पुस्तकों में। तो आज ये agni के बारे में मैं आपके सामने बहुत महत्व का खुलासा करने जा रहा हूँ। देखो, ये कहीं-कहीं कोई भी क्रिया में मंद मंद agni लिखा होता है। देखो, मंद मंद दो बार आता है, मंद मंद, ऐसे मंद मंद agni जहाँ भी लिखी होती है वहाँ अंगूठा जितनी दो लकड़ी की agni देनी है। ये अंगूठा जितनी लकड़ी हुई है, ऐसी दो लकड़ी की agni देनी है। जहाँ मंद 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 दो बार शब्द आता है वहाँ ऐसी दो लकड़ी की agni देनी है। कौन से पेड़ की agni देनी है वो इसमें लिखा होता है, वही पेड़ की अंगूठा जितनी ज़्यादा में दो लकड़ी की agni देनी है जहाँ मंद मंद लिखा होता है। और दूसरा, सिर्फ मंद agni देने के लिखता लिखा है। मंद agni जहाँ देने के लिखा होता है, सिर्फ एक ही बार मंद आता है। मंद agni जहाँ लिखने की दे, देने की होती है वहाँ ऐसी तीन लकड़ी की agni देनी है। कितनी? तीन लकड़ी की agni देनी है। मंद agni में तीन लकड़ी की agni देनी है। ये आपको याद रखना है हमेशा के लिए कोई भी क्रिया में। और मध्यम agni देने की बात होती है तो मध्यम agni देने की बात होती है, वहाँ कांडा जितनी, अपने हाथ के कांडा जितनी जाड़ी होनी चाहिए ऐसी।
हाथ के कांडा जितनी जाडी अग्नि जहाँ मध्यम अग्नि लिखी है, वहाँ दो लकड़ी की अग्नि देनी है। ये दो लकड़ी हुई। ऐसे ये दो लकड़ी की अग्नि देनी है जहाँ मध्यम अग्नि लिखा है वहाँ। ये आपको हमेशा हर कोई क्रिया में याद रखना है। अगर जहाँ तेज अग्नि लिखी है, मध्यम अग्नि के बाद तेज अग्नि आती है, वहाँ कांड ऐसे कांडा जितनी तीन तीन लकड़ी की अग्नि देनी है। ऐसी कांडा जितनी तीन लकड़ी की अग्नि देनी है, तीन लकड़ी जहाँ तेज अग्नि लिखा है वहाँ। और तीव्र अग्नि जहाँ लिखा है, तीव्र अग्नि, वहाँ कांडा जितनी ऐसी चार लकड़ी की अग्नि देनी है। एक, दो, चार लकड़ी की अग्नि देनी है, इतनी जाड़ी लकड़ी की तीव्र अग्नि में। और तीव्र से भी तीव्र अग्नि कहीं कहीं लिखा होता है कोई प्रयोगों में, कोई क्रिया में, वहाँ इतनी कांडा जितनी पांच लकड़ी की अग्नि देनी है। कितनी? पांच लकड़ी की अग्नि देनी है। जहाँ तीव्र से भी तीव्र अग्नि लिखा होता है कोई भी प्रयोगों में, वहाँ ऐसे जाडी लकड़ी, कांडा जितनी लकड़ी की पांच अग्नि देनी है। ये आपको हमेशा याद रखना है कोई भी क्रिया में। अग्नि का बहुत महत्व होता है मित्रों। अगर ज़्यादा अग्नि होती है तो भी हमारा औषध बिगड़ जाता है, कम अग्नि पड़ती है तो भी हमारा औषध बिगड़ जाता है। इसलिए जहाँ जहाँ भी मंद मंद अग्नि लिखी है तो वहाँ दो लकड़ी की अग्नि दो अंगूठा जितनी, सिर्फ मंद अग्नि लिखी है तो वहाँ अंगूठा जितनी तीन लकड़ी की अग्नि दो, मध्यम अग्नि लिखी है वहाँ कांडा जितनी दो लकड़ी की अग्नि दो, तेज अग्नि जहाँ लिखी है वहाँ कांडा जितनी तीन लकड़ी की अग्नि दो, तीव्र अग्नि जहाँ लिखी है वहाँ कांडा जितनी चार लकड़ी की अग्नि दो। और तीव्र से भी तीव्र अग्नि कहीं भी लिखा है तो वहाँ कांडा जितना पांच लकड़ी की अग्नि देनी चाहिए। ये हमेशा हमको याद रखना चाहिए। और ये अग्नि देने की जहाँ भी बात आती है ना, तो हम कभी-कभी आधुनिक युग में चले जाते हैं और गैस से, सगड़ी से अग्नि देते हैं, इसमें हमारा सारा कार्यक्रम बिगड़ जाता है। चूल्हे पर ही लकड़ी की अग्नि दो तो हमारा सफलता के तरफ हमारा प्रयोग जाएगा, हमारी क्रिया में हमको सफलता मिलेगी।
अगर किसी भी क्रिया में ऐसा भी लिखा होता है कि कुल तीन घंटा की अग्नि संपुट को देनी है, संपुट या तो कोई भी द्रव्य को, तीन घंटे की अग्नि में मंद, मध्यम और तेज इतना ही लिखा होता है, लेकिन कितने टाइम मंद देनी, कितने टाइम मध्यम देनी और कितने टाइम तेज देने की ये लिखा नहीं होता है। औषध बनाने के प्रयोग में ऐसा होता है तो ऐसे प्रयोगों में जहाँ मानो कि कोई प्रयोग में लिखा है कि तीन घंटा अग्नि देनी है, मंद, मध्यम और तेज, तो तीन घंटा जहाँ लिखा है, जितना समय लिखा है इतना तीन तीनों से भांग दो उनको। मतलब तीन घंटा का अग्नि देने की लिखी होती है तो तीन से भांगने से एक एक घंटा का तीन भाग हो जाता है। जितना समय होता है इसका तीन भाग कर दो तो तीन भाग होता है। एक एक घंटे का एक भाग हुआ। तो पहले घंटे अग्नि दो तो मंद अग्नि दो, दूसरे घंटे मध्यम अग्नि कर डालो और तीसरे घंटे तेज अग्नि कर डालो। ऐसे प्रयोगों में इस बात का खास ख्याल रखना है। अग्नि का कहीं भी लकड़े की अग्नि लिखी है तो उसको लकड़े की ही अग्नि दो, उसको उपले की चाणे की अग्नि मत दो। अगर तो लकड़े की अग्नि लिखी है तो उसको लकड़े की ही अग्नि दो और गैस के ऊपर के सगड़ी ऊपर अग्नि मत दो। ये आपको हमेशा याद रखना है। और कहीं कहीं क्रियाओं में लिखा होता है कि दीपक अग्नि देना है, तो दीपक अग्नि में मित्रों अपनी अंगुली जितनी जाड़ी जाड़ाई का दीपक की और वाट होनी चाहिए, दिवेट होनी चाहिए, अंगुली जितनी जाड़ी दिवेट होनी चाहिए और इतनी एक इंच बाहर रहनी चाहिए। दिवेट एक इंच बाहर रहनी चाहिए दिवेल से, तेल के ऊपर इतनी अग्नि देनी चाहिए। ये इतना ही दिवेट वाट करनी चाहिए। रू की करो या तो सुतराव दोरे की करो, सुतराव धागे की करो, लेकिन एक अंगुली जितनी उसकी दिवेट की जाड़ाई होनी चाहिए। जहाँ भी दीपक अग्नि लिखा है वहाँ ये आपको हमेशा याद रखना है। ऐसी क्रियाओं में दीपक अग्नि में वालों में भी अंगुली से जाड़ी नहीं होनी चाहिए उनकी दिवेट, और अंगुली से पतली भी नहीं होनी चाहिए उनकी दिवेट। ये आपको हमेशा याद रखना है। ऐसे अग्नियों में जो आप बहुत चौकसाई से काम लोगे अग्नि देने में, तो आपको सफलता जल्दी मिलने की संभावना रहती है। अगर अग्नि के बारे में आपने जो बिल्कुल चावचेती नहीं रखी तो सफलता आपको मिलने में बहुत दूर रहेगी, संभव नहीं होगा सफलता मिल पाएगी, क्योंकि rasayan me agni का ही बहुत महत्व है। अग्नि कई प्रकार की रसायन में दिया जाता है। मन मन दिया जाता है, मन दिया जाता है, मध्यम दिया जाता है, तेज दिया जाता है, तीव्र दिया जाता है, तीव्र से भी तीव्र दिया जाता है, दीपक अग्नि भी दिया जाता है और कई क्रियाओं में कुकड़पुट अग्नि भी दिया जाता है, सूर्यपुट अग्नि दिया जाता है, निर्धूम अग्नि दिया जाता है, लावकपुट अग्नि दिया जाता है, लघुपुट अग्नि दिया जाता है। ऐसे अनेक प्रकार की अग्नि रसायन के क्रियाओं में होती है। इस सभी अग्नियों को समझकर ही हमको अग्नि देनी होती है। ये हमको खास याद रखना है। अग्नि में जो देने में आप सावचेती नहीं रखोगे तो समझो आपका कार्यक्रम सफलता की तरफ जाने वाला नहीं है। इसलिए अग्नि का हमेशा महत्व समझो। कौन सी द्रव्य को किस तरीके से अग्नि देनी है वो भी समझो। मानो कि कोई सोमल के ऊपर क्रिया करनी है, अगर तो हड़ताल के ऊपर कोई क्रिया करनी है तो उनको शुरुआत में तो बिल्कुल मंद मंद अग्नि ही दिया जाता है, क्योंकि ये जल्दी उड़नशील चीज़ है। इसलिए शुरुआत में कुछ चीज़ों को, कुछ द्रव्यों को बिल्कुल मंद मंद अग्नि दिया जाता है। इसके बाद उनको अग्नि धीरे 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 बढ़ाया जाता है। ये अग्नि के बारे में जितनी मेरे को समझ थी, जितना मैं समझ पाया हूँ, इतना आपको मैंने समझाने की कोशिश किया है। इसलिए मित्रों, अग्नि के बारे में आप बहुत सोच समझ कर अग्नि दो। पहले प्रयोग में कौन सी अग्नि लिखी है वो देख लो, प्रयोग पूरा समझ लो। प्रयोग एक बार समझ में नहीं आवे तो दो बार पढ़ लो, तीन बार पढ़ लो, पांच बार पढ़ लो, लेकिन प्रयोग पूरा समझ कर ही आप आगे औषध बनाने में आगे बढ़ो। इसके पहले आगे मत बढ़ो, आपका समय भी बर्बाद होगा, आपका पैसा भी बर्बाद होगा और सुनी सुनाई बातों में कहीं पड़ो ही मत। अपनी बौद्धिक क्षमता को काम में लगाओ। पुस्तकों में कोई औषधों बनाने का प्रयोग होता है तो पुस्तकों का प्रयोग समझो, बाद में अप, उसमें अपनी बौद्धिक क्षमता भी उसमें काम पर लगाओ, तब आपको सफलता मिलेगी। सफलता आपके कदमों में चूएगी। लेकिन अपनी बौद्धिक क्षमता को भी अपन को आगे बढ़ाना है, बौद्धिक क्षमता को भी अपने काम में लगाना है, अपनी अनुभूति को भी अपने काम में लगाना है, तब हम सफलता की तरफ जाएंगे। नहीं तो ये रसायन की क्रिया सब ऐसी है, कई लोग बर्बाद हो गए हैं, कई लोग रोड पर आ गए हैं। इसी लोभी प्रवृत्ति में आकर रसायन की औषध बनाने की क्रिया में कभी कोई मत पड़ो। पूरा समझो, समझ कर उसको अपनी बौद्धिक क्षमता से उनका मनन मंथन करो, बाद में उसमें आप आगे बढ़ो।